Welcome to chemistry. आज अपन लोगों को जो पढ़ाने जा रहा हूँ वो सभी के सिलेबस में कॉमन टॉपिक है, है ना। 11th 12th में है, आपके ग्रेजुएशन में है, और आपको कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम देना हो तो इसकी रिक्वायरमेंट आपको 100% पढ़ती ही पड़ती है, क्योंकि विदाउट यूनिट्स कन्वर्जन और आपका MOLE CONCEPT को किए बगैर आपको कोई भी क्वेश्चंस करते हो फिजिकल केमिस्ट्री से तो आपको उसमें प्रॉब्लम होगी, क्योंकि ये वाला कॉन्सेप्ट आपको उसमें फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है ना। तो आज स्टार्ट करते हैं आपका MOLE CONCEPT. क्या स्टार्ट कर रहा हूँ? MOLE CONCEPT. तो देखो, MOLE CONCEPT पढ़ने की सबसे पहला क्वेश्चन होता है, MOLE CONCEPT पढ़ रहे हो, क्या जरूरत थी हमें MOLE CONCEPT पढ़ने की, है ना। सबसे पहला क्वेश्चन तो यही आपका क्रिएट हो जाता है। तो देखो, आपको जैसे मैं बोलूँ आपके पास शुगर है, क्या है आपके पास? शुगर है, लेट से कर लो एक कोई पॉट है, इसमें डली हुई है आपकी इस टाइप से शुगर, ये रखी हुई है काफ़ी, है ना। अब मैंने कहा आप इसे बताइए ये कितनी शुगर है, है ना। तो आप क्या कहोगे, सर अभी मैं कोई एक वेट मशीन लेता हूँ, है ना, और उस पर अभी वेट करके बता देता हूँ कि आपकी कितनी है, 500 ग्राम है, 1 केजी है या 1.5 केजी है, जो भी होगा आप वेट मशीन पे से रखोगे और आप इजीली क्या करोगे, मेजर करके बता सकते हो, यस और नो, यही बात है ना। अब मैंने आपसे कहा भैया ये कोई एक है कंटेनर, इसमें इलेक्ट्रॉन रखे हुए हैं, है ना, इलेक्ट्रॉन भरे हैं। अब आप बताओ इसमें कितने इलेक्ट्रॉन हैं, तो क्या आप बोलोगे कि ला सर मैं अभी एक वेट मशीन पर रखता हूँ बता देता हूँ आपको, कर पाओगे क्या? नहीं कर पाओगे ना। तो यही प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई साइंटिस्ट के सामने, तो फिर उनके लिए भी एक चैलेंज बन गया कि आप इसे कैसे बताओगे। तो उसके लिए ही आपको जरूरत पड़ी MOLE CONCEPT की, है ना। तो जितने भी आपके छोटे-छोटे टिनी पार्टिकल होते हैं जो आप जनरली विजिबल नहीं होते हैं, इलेक्ट्रॉन है या आपका प्रोटॉन है, है ना, या आपके बहुत छोटे-छोटे से पार्टिकल्स हैं, है ना, न्यूट्रॉन है, तो जितने भी छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं उन सबको मेजर करने के लिए जो हमें रिक्वायरमेंट पड़ी वो किसकी, या एटम है, मॉलिक्यूल है, है ना, तो ये सारी जितनी भी चीजें हैं इन सबको हमें मेजरमेंट करने के लिए रिक्वायरमेंट पड़ी। तो उसको जो रिक्वायरमेंट पड़ी उसको हम किसमें करते हैं, इन सबको मेजर MOLE CONCEPT में। किसमें करते हैं? MOLE CONCEPT में, मोल में करते हैं। तो अब इसी से आपके मोल की डेफिनेशन निकल के आती है कि मोल होता क्या है जनरली आपका, है ना। तो ये इसकी छोटी सी डेफिनेशन लिख सकते हो, is used to count particle, it used to count particle. तो बेसिकली मोल हुआ क्या आपका, एक यूनिट हुई ना, कि आप इन सारे को उसमें क्या कर सकते हो, यूनिट में देख सकते हो, मेजर कर सकते हो, है ना। तो अब बात आती है आपके पार्टिकल क्या होते हैं, पार्टिकल क्या है, तो क्या है देखते हैं। एटम हो सकता है आपका, मॉलिक्यूल हो सकते हैं, है ना, एटम हो सकता है, मॉलिक्यूल हो सकता है, आयन हो सकता है, इयोन हो सकता है, इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, प्रोटॉन हो सकते हैं, न्यूट्रॉन हो सकते हैं, है ना। तो ये सारे क्या है आपके पास, पार्टिकल इनमें हो सकता है आपका, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। अब बात करते हैं अपने सबसे सिंपलेस्ट कार्बन एटम की, क्योंकि यहीं से अपन लोग जनरली पूरा देखते हैं कि आप कैसे बताओगे। तो देखो, उससे भी पहले कार्बन एटम से एक छोटी सी बात कर लेते हैं। जैसे मैं आपसे कहूं मोल, जैसे मोल सुनते हो और सबके प्रॉब्लम क्रिएट होने लगते हैं स्टूडेंटों को कि अब इसमें कितने पार्टिकल होंगे, क्या एटम होंगे, है ना। तो उन्हीं सब का सिंपलेस्ट करने के लिए वन मोल इक्वल टू होता है six point zero two two ten power twenty three particle. क्या बोला मैंने, वन मोल इक्वल टू होता है six point zero two two into ten power twenty three particle. अब जो पार्टिकल हैं वो एटम भी हो सकते हैं, मॉलिक्यूल भी हो सकते हैं, इयोन भी हो सकते हैं, इलेक्ट्रॉन हो सकता है, प्रोटॉन हो सकता है, न्यूट्रॉन हो सकता है, है ना। और इससे सिंपल तो कहने का मतलब क्या है कि एक मोल में इतने पार्टिकल आपके प्रेजेंट हैं। आपसे किसी भी चीज का एक मोल कहा जाए तो उसमें कितने पार्टिकल होंगे, इतने पार्टिकल होंगे, ठीक है। अब जैसे सिंपल कहा मैंने, आपने कहा सर एक डजन है, क्या है, एक डजन है, तो इसमें क्या होते हैं, आपको जैसे माइंड में डजन आता है आपको चलता है कि हमारे क्या होंगे, ट्वेल्व होगा, कुछ कुछ भी होगा ट्वेल्व होगा। जैसे वन डजन बनाना है, क्या है, बनाना है, वन डजन बनानाज है आपके पास, तो आपके माइंड में आ गया क्या, क्या हो गया, ट्वेल्व बनाना हो गया आपके पास, यही तो हुआ मीनिंग, है ना। तो सेम है, वन मोल क्या होता है, इतने पार्टिकल होते हैं। जैसा आप बनाना को करते हो, डजन को करते हो, सेम क्या करते हो, मोल को करते हो, मोल में आप कितने पार्टिकल होते हैं, ठीक है। अब यहीं से एक क्वेश्चन न्यू जनरेट होता है। मैंने कहा कि आपको वन डजन जो बनानाज हैं इसका हमें मास चाहिए, क्या चाहिए हमें, मास चाहिए। हमने कहा भैया हमें ये बता दो, मास मतलब वेट। हमने कहा इतने जो आपके वन डजन बनानाज हैं इसका वेट क्या होगा, तो आपने कहा सर बहुत ईजी है ये तो, आपके पास जो ट्वेल्व बनानाज हैं उनको इस टाइप से मैं क्या करूंगा, वन बाई वन सबको वेट करूंगा। इसका जैसे आपके पास आ गया फाइव ग्राम, है ना, इसका टू, इसका थ्री, इसका फोर, ऐसे आपने सबको क्या कर लिया, कर लिया सबका वेट, और उसका क्या कर दिया, एडिशन किया, एडिशन किया, लेट से मैंने कर लिया ट्वेंटी फोर आ गया, क्या कर दिया, ट्वेंटी फोर आ गया, ट्वेंटी फोर ग्राम। तो आपने बता दिया सर वन डजन जो बनाना का वेट है वो ट्वेंटी फोर ग्राम आएगा, नहीं आएगा ट्वेंटी फोर, वन के जी आएगा, है ना, कितना भी आएगा, मैं तो एक फॉर एग्जाम्पल मान लेता हूं, तो इतना आपका आ गया जनरली, ठीक है। अब आपसे मैंने कहा कि इसका तो आपने बहुत इजी कर दिया कि आपने सबका निकाल लिया। अब हमें क्या करना है, हमें वन कार्बन है हमारे पास, क्या है हमारे पास, एक कार्बन है, एक कार्बन एटम है हमारे पास। हमने कहा भैया हमें इसका मास चाहिए, मास ऑफ वन कार्बन एटम। हमने कहा भैया mass of one carbon atom चाहिए। अब आप कहोगे सर अब हम इसे कैसे मेजर करें, तो इसे भी आप अपने सेम कॉन्सेप्ट पे लगाइए। आपने कहा कि डजन था तो उसको क्या किया आपने, सेपरेटली वन बाई वन बनाना का ऐड कर लिया तो निकाल लिया। तो आपको इसमें भी क्या करना है कि आपके पास इसमें क्या क्या प्रेजेंट होता है कार्बन में, आपको पता है सर प्रोटॉन होता है, न्यूट्रॉन होता है और इलेक्ट्रॉन होता है, है ना। सिक्स प्रोटॉन प्रेजेंट होते, सिक्स न्यूट्रॉन होते और सिक्स क्या होते हैं हमारे पास, इलेक्ट्रॉन होते, होते कि नहीं होते, इसी टाइप से होते ना। यहाँ पे बना लेता हूँ, ये आपके पास क्या है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मिलके क्या बनाते हैं, न्यूक्लियस, है कि नहीं, ये दोनों मिला के न्यूक्लियस बनाते हैं। तो मैंने कहा सर यहाँ पे प्रोटॉन भी है और न्यूट्रॉन भी है, तो ये न्यूक्लियस हो गया। और उसके जो ये होता है ऑर्बिट, ऑर्बिट्स, उन सब में क्या होता है, आपके इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। ये ऑर्बिट्स जो होती हैं इनसी में तो आपके इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। तो सिक्स इलेक्ट्रॉन बनाने थे, one two three four five और सिक्स आपने इलेक्ट्रॉन को ड्रॉ कर दिया। तो आपने कहा सर ये आपका क्या बन गया, कार्बन एटम बन गया, ये तो हुआ ना। अब आपसे कहा कि प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन का मास आपको अगर पता हो तो आपके पास क्या हो जाए, इसका हमें मास का पता लग जाए कि एक कार्बन एटम का कितना मास है, यही मीनिंग हुआ। अब आपको पता है कि वन प्रोटॉन का जो मास होता है one point six seven ten power twenty three, sorry minus twenty four gram होता है, है ना। और आपको पता है वन न्यूट्रॉन का जो होता है वो भी इतने ही होता है, वन पॉइंट थोड़ा सा ज्यादा होता है, बट अप्रोक्सीमेटली हम कैलकुलेशन सिंपल करने के लिए सेम ही कंसिडर कर लेते हैं, है ना, माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम, ये हुआ। अब आपको एक इलेक्ट्रॉन का जो मास होता है वो होता है nine point one into ten power minus thirty one kilogram. आपने ये यूनिट्स ग्राम में ली तो इसे भी ग्राम में ले लीजिए, nine point one ten power minus twenty eight gram, है ना, ये निकला। अब आपका क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का जो मास होता है वो वेरी स्मॉल होता है। कैसे, उसे आप इन दोनों से कंपेयर करके देख सकते हो। इसका बहुत ही स्मॉल होता है तो इसे हम नेग्लिजिबल कंसिडर कर लेते हैं। तो देखो आपका मास ऑफ इलेक्ट्रॉन और मास ऑफ प्रोटॉन में जब आप एक रिलेशन निकालोगे तो ये आएगा one upon one eight three seven. इन दोनों को जब आप सॉल्व करोगे तो आपका इसके अप्रोक्स आंसर आ रहा होगा। तो अब आप इससे देख सकते हो कि मास ऑफ प्रोटॉन क्या है, वेरी वेरी ग्रेटर है as compare to mass of electron, इतने टाइम्स ज्यादा है, वन एट थ्री सेवन टाइम्स, तो बहुत ज्यादा है। तो इसका क्या करेंगे हम, नेग्लिजिबल कंसिडर कर सकते हैं। तो बस आप कर लीजिए। अब आपने कहा ये है हमारे पास मास ऑफ इसका, तो क्या था सिक्स इंटू इसकी वैल्यू क्या है one point six seven ten power minus twenty four gram, और न्यूट्रॉन की क्या है भाई one point six seven ten power minus twenty four gram, है ना, यही है। बस इसे आप सॉल्व कर लीजिए, सिक्स है यहाँ पे, सिक्स इंटू, तो क्या होगा आपका कॉमन आ रहा है six into one point six seven into ten power minus twenty four, और ये वन प्लस वन तो क्या हो गया टू, और इसे क्या करोगे twelve, twelve into one point six seven ten power minus twenty four. अब इसे करोगे तो आएगा ये ट्वेल्व ATOMIC MASS UNIT। तो ये आपका क्या आ गया, पूरे को जब आप सॉल्व करोगे तो आएगा ATOMIC MASS UNIT ट्वेल्व, है ना।
क्योंकि ये किसका है, एक एटम का है ना, तो इसे आप बोल सकते हो ना वन एटम का, तो 12 एटम में इतने होंगे, 12 एटम हुए ना, तो 12 ATOMIC MASS UNIT। इतनी बात क्लियर है। तो अब आपको पता लग गया कि एक हमारा जो एटम है कार्बन का, उसमें क्या है, 12 ATOMIC MASS UNIT है, है ना। अब हम तो ये बात कर रहे थे एटम की, लेकिन हमें बात करनी है किसकी, मोल की। हमें तो बात मोल की करनी ना। तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे मैं इसे रफ करता हूँ, ये छोटा सा। तो आपको जब यहाँ पे मोल की बात करनी है भैया, तो देखो आपने कहा कि six point zero two two into ten power twenty three molecule जो है उसमें मिलके क्या बना हमारा 1 मोल, है ना, ये तो मिलके बना। अब आपको जब 1 मोल की बात की हमने, तो उसमें क्या है आपके पास इतने हैं, तो क्या है 12 into one point six seven into ten power minus twenty four, twenty four है, ठीक है ना। ये किसका है, एक उसका है, एक एटम का है। आपको क्या पता है कि एक मोल में कितने होते हैं, इतने मॉलिक्यूल होते हैं, यही तो होता है। तो इसमें आप इसका क्या करोगे, मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा six point zero two two into ten power twenty three, यही आएगा कि नहीं। इसको जब आप पूरा सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, ये 12 ही हो जाएगा, 12 पॉइंट समथिंग आएगा। तो मैं इस 12 कंसिडर करके चलता हूँ, 12 है। अब ये किसमें आएगा आपका, ग्राम में आएगा। क्यों? क्योंकि आपके पास ये किसका था, ये एक एटम का था, है ना। अब ये किसका है, ये एक मोल का है। किसका है, एक मोल का है। तो आप इसको ये कह सकते हो कि आपके पास जब six point zero two two into ten power twenty three molecule अगर आप अपने हाथ में लेते हो तो उसका आपको वेट कितना लग रहा होगा, 12 ग्राम। कितना लग रहा होगा, 12 ग्राम। तो आप सोच सकते हो ये कितना बड़ा नंबर है, और उसका वेट कितना कम आया, 12 ग्राम। सोचो इतना बड़ा ह्यूज अमाउंट को आप ले रहे हो अपने हाथ में, तो आपको कितना फील हो रहा होगा, 12 ग्राम फील हो रहा होगा। अब बात क्लियर है ना। तो इससे आपको पता लगा कि एक मोल जो है उसमें इतने मॉलिक्यूल का नंबर भले ही बड़ा है, लेकिन वो है क्या, इतना बहुत स्मॉलेस्ट है। अब अगर आप इससे कहते कि आप इसका एक मॉलिक्यूल लेते, है ना, तो आप उसे क्या किसी वेट मशीन पे कर सकते थे क्या? सोचो ना, अब इतना बड़ा नंबर 23 है ये आपका, अगर मैं जीरो लगाऊँगा तो बोर्ड कम पड़ जाएगा मेरा। 23 जीरो है, उसको जो वेट आया वो 12 ग्राम के आया, और आप इसका एक का लेते, बहुत एक का लेते तो कितना आता, सोचो पॉइंट कितने ज्यादा आते, पॉइंट जीरो जीरो जीरो, बहुत सारे जीरो के बाद कुछ निकल के आता। तो उसको हमारी वेट मशीन तो मेजर नहीं कर सकती थी ना, इसलिए हमें किसकी जरूरत पड़ी भाई, मोल की जरूरत पड़ी। अब बात क्लियर है, I hope clear हो रहा होगा। चलो अब और आगे बात करते हैं अपन लोग। ये तो हो गई इसकी बात। अब अगर हम ऐसे ही बात कर लें भाई, बहुत ध्यान से समझिएगा, क्योंकि इस वाले चैप्टर को जैसे ही स्टूडेंट का नाम लेते हैं उन्हें लगता है सबसे टिपिकल चैप्टर ही है, और मैं कहता हूँ 110%, इससे सिंपल तो कुछ है ही नहीं। अगर आपको एक बार समझ आ जाए तो इससे ज्यादा सिंपल तो कुछ है ही नहीं, क्योंकि इसमें कुछ है ही नहीं। छोटा सा मेजरमेंट होता है, जैसा नॉर्मली हम अपनी डेली लाइफ में करते हैं, वन के जी टू के जी, ऐसे इसमें आपको पार्टिकल और मोल में कर लेते हो, और कुछ नहीं है इसमें, है ना। तो चलो अब बात कर लेते हैं। जैसे हमने अगर अब आपसे कोई कह दे कि ऑक्सीजन का निकालो, वन मोल ऑफ ऑक्सीजन, है ना, इसका कोई आपसे पूछे तो अभी जैसा कार्बन का आपने कंसिडर किया था ऐसे ही इसका कर सकते हो। तो इससे पहले आप इसका क्या ले लोगे, atomic mass unit. Atomic mass unit आपको पता है ऑक्सीजन में क्या क्या होते हैं, एट प्रोटॉन होंगे, एट न्यूट्रॉन होंगे और एट क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे। इसे तो आप कंसिडर करते नहीं हो क्योंकि इसका मास क्या होता है, बहुत स्मॉल होता है, तो नेग्लिजिबल मान के चलेंगे, सिर्फ ये हो गया तो कितना हो गया। इसे आप जब इसका वैल्यू तो वही रखोगे eight into one point six seven ten power minus twenty four और plus eight into one point six seven into ten power minus twenty four, ये रखोगे ना, तो क्या आ जाएगा sixteen into one point six seven into ten power minus twenty four. तो ओवरऑल क्या है, सिक्सटीन ATOMIC MASS UNIT. किसका निकल के आया, एक एटम का। हमें किसका निकालना है, मोल का निकालना है। आपको पता है वन मोल का निकालना है तो क्या आ जाएगा इसका आपका sixteen into one point six seven ten power minus twenty four. ये किसका आ गया, ATOMIC MASS UNIT का आया। आपको क्या करना पड़ता है, इससे six point zero two two ten power twenty three molecule का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा सिक्सटीन ग्राम। क्या आ जाएगा, सिक्सटीन ग्राम आ जाएगा। तो वन मोल ऑफ ऑक्सीजन में कितना होता है भाई, सिक्सटीन ग्राम होता है, ठीक है। ये आपका होता है ATOMIC MASS UNIT, ये होता है ग्राम ATOMIC UNIT. ये क्या होता है, इसे आप ये भी लिख सकते हो ग्राम ATOMIC UNIT, है ना, क्योंकि ग्राम में है ना तो इसलिए होता है ये ग्राम ATOMIC UNIT. ये होता है ATOMIC MASS UNIT. क्या होता है, ATOMIC MASS UNIT. मैं लिख देता हूं ATOMIC MASS UNIT, ठीक है ना, ये बात क्लियर है। अगर अब आपसे कोई बोल दे कि CO2 का निकालना है, अगर आपसे ऐसा कार्बन का कहा फिर ऑक्सीजन कहा, आपसे कोई बोल दे वन मोल ऑफ CO2, तो इसका भी निकालना सेम ही है। आप कार्बन का निकालोगे क्या होगा, कार्बन का आपको ATOMIC MASS UNIT जो है वो दिया जाता है, है ना, हमेशा दिया जाता है। तो कार्बन का होता है ट्वेल्व, ऑक्सीजन का क्या होता है भाई दो है, एक का सिक्सटीन, सेकंड का भी सिक्सटीन, ओवरऑल ऐड करो तो ये आ जाएगा फोर्टी फोर। तो क्या आ जाएगा, फोर्टी फोर आ जाएगा, है ना, ATOMIC MASS UNIT. अब इसको आप रखोगे तो forty four into one point six seven into ten power minus twenty four, ये क्या आ गया ATOMIC MASS UNIT. आपको क्या निकालना है, मोल में निकालना है, तो क्या करोगे आप six point zero two two ten power twenty three से मल्टीप्लाई करोगे, करोगे कि नहीं करोगे, तो इससे जब आप मल्टीप्लाई करोगे सभी को तो आ जाएगा फोर्टी फोर ग्राम। तो एक मोल CO2 में इतना होगा फोर्टी फोर ग्राम। बात क्लियर है भाई। तो आप NET सेल में ऐसा याद रख सकते हो कि जो MASS UNIT होता है, जो ATOMIC MASS UNIT होता है, वही आपका ग्राम यूनिट होता है, बस उसमें आप इसका मल्टीप्लाई करते हो तो ये पूरा कैंसिल आउट हो जाता है। इतनी सी बात याद रखनी है आपको। तो आपको जो ATOMIC MASS दिया जाए उसे ही आप gram atomic mass gram mass unit को कंसिडर कर सकते हो, ठीक है।
इतनी बात क्लियर है भाई। अब आपसे कोई पूछ लेता है CO2 के बजाय आपका N2 है क्या है, आपका CaCl2 क्या है, आपका NaCl क्या है, तो किसी का भी निकाल सकते हो आप, बहुत इजीली निकाल पाओगे ना, कोई डाउट नहीं है। चलो अब आप इसी में बात करते हो, इसी में हम बात कर लेते हैं नंबर्स ऑफ मोल्स की। किसकी बात कर लेते हैं? नंबर्स ऑफ मोल्स की। तो देखो क्वेश्चन है आपका, find numbers of moles oxygen. Find किसमें करना है? ऑक्सीजन एटम में करने हैं ऑफ 64। इसका क्या दिया हुआ है आपको? 64 ग्राम दिया हुआ है। तो आपको इसके नंबर्स ऑफ मोल फाइंड करने हैं, है ना, ये तो करना है। तो अब आप इसे कैसे करोगे? आप अपना थोड़ा सा माइंड यूज करो, बहुत इजीली। इसका आपको हमेशा ATOMIC MASS UNIT दिया रहेगा भाई 16 AMU, ये आपको एग्जाम में गिवन रहेगा, फिक्स है ये, है ना। तो अब आपको क्या करना है भाई, 16 ATOMIC MASS UNIT जो है इसका, उसमें दिया हुआ है कितना, 16 ग्राम में आपका जो प्रेजेंट होगा वो क्या होगा, प्रेजेंट 1 मोल होगा। इसी में तो होता है 1 मोल आपका। अभी आपने ऑप्शन वाले का निकाला था तो 1 मोल में कितना निकल के आया था, 64, सॉरी 16 ग्राम निकल के आया था। आपको निकालना है 16 4 ग्राम में कितने मोल है, यही तो निकालना है। तो आप यहाँ पे निकालोगे 1 ग्राम में क्या आएगा, वन अपॉइंट सिक्सटीन आएगा ग्राम। इसे मैंने कर लिया तो ये है ना, हमें निकालना है 64 में, तो 64 ग्राम में क्या आएगा भाई, one upon sixteen into sixty four, तो क्या आ गया आपका भाई, 4 आ गया। तो कितने मोल आ गए आपके, 4 मोल आ गए। तो आपने क्या निकाल दिया, निकाल दिया 4 मोल आ गए आपके। तो numbers of mole oxygen equal to क्या आ गया, 4। तो इससे एक फॉर्मूला निकल के आया, इसे हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं, बेसिकली नंबर्स ऑफ मोल्स को एन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो एन इक्वल टू होता है कि जो आपके पास गिवन क्या हो, मास हो, गिवन क्या हो, मास, मास गिवन, और अपॉन क्या है, molar mass, molar mass. Molar mass को ही हम क्या बोल सकते हैं, और ग्राम ATOMIC MASS, क्या बोल सकते हैं आप, ग्राम ATOMIC MASS भी बोल सकते हो। तो बस ये आपका एन क्या है, नंबर्स ऑफ मोल। तो नंबर्स ऑफ मोल्स के लिए आपके पास ये फॉर्मूला निकल के आ गया ये कि आपके पास given mass upon molar mass, ठीक है ना। तो एन इक्वल टू इसे सिंपलेस्ट लिख सकते हैं, एन इक्वल टू इसे डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, इसे कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। तो N equal to W upon M, ये वाला फॉर्मूला आप लर्न करते हो तो वो निकलता कैसे, वो इस टाइप से निकल के आ जाता है आपका, इजी है ना। तो आप N equal to W upon M formula याद रख सकते हो। ये है आपका मास गिवन दिया गया है जो आपको, या वेट दिया गया है, ये है आपका MOLAR MASS, तो आप इसे इजीली रख पाओगे। That is clear. चलो अब बात कर लेते हैं, इसको कुछ मैं क्वेश्चन देता हूं आपको, तो आप करिएगा, इसे मैं रफ कर देता हूं, फिर देता हूं क्वेश्चंस।
चलो एक और कर लेता हूं मैं। मैंने आज जैसे आपसे कहा कि mass of one molecule molecule of N two, हमने आपसे कहा कि आपके पास है मॉलिक्यूल है, उसका हमें मास चाहिए, तो आप कैसे निकालोगे? अब आपको पता है कि एक मॉलिक्यूल N2 में कितने एटम है भाई, two into one atom of nitrogen, यही है कि नहीं है भाई, वन एटम ऑफ नाइट्रोजन। अब आपको नाइट्रोजन का निकालना है तो आपको पता है कि इसमें सेवन प्रोटॉन होते हैं, सेवन न्यूट्रॉन होते हैं और सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं, यही तो होता है ना, सेवन नहीं सेवन, सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब आप इन सबको क्या करोगे, ऐड करोगे, इसका तो मास आप ले नहीं सकते हो क्योंकि ये क्या होता है, नेग्लिजिबल होता है, सिर्फ इसका बचेगा। तो इसका लोगे तो seven into one point six seven ten power minus twenty four plus seven into one point six seven into ten power minus twenty four. अब आप इसे ऐड करोगे तो आ जाएगा fourteen into one point six seven into ten power minus twenty four, यही आएगा ना कैलकुलेशन के बाद। जब ये आपके पास आ गया तो ये किसका आया, वन एटम ऑफ नाइट्रोजन। हमारे पास कितने हैं, टू, तो टू से यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो, इस टू से आपने क्या किया, यहाँ पे मल्टीप्लाई किया, तो क्या आ गया आपके पास overall twenty eight into one point six seven into ten power minus twenty four. अब इसे आप क्या बोलोगे, ATOMIC MASS UNIT बोलोगे क्या? आप इसे क्या बोलोगे, ये एटॉमिक नहीं बोल सकते, क्यों? आपको क्या दिया है, मॉलिक्यूल दिया है, तो आप इसे क्या बोलोगे, molecule, molecule mass unit, mass unit, M M U बोलते हैं इसे, मॉलिक्यूल MASS UNIT. बात क्लियर हो रही ना? इसे आप एटॉमिक मत बोल देना गलती से भी, क्योंकि ये आपके मॉलिक्यूल का है भाई, है ना। अब आपसे मैंने कह दिया इसी क्वेश्चन में कि हमारे पास अभी था मास ऑफ वन मॉलिक्यूल, हमने कहा one mole of, one mole of N two molecule, हमने अब ये बोल दिया आपसे। अब आप बताओ इसमें क्या होगा। अब हमने पूछा इसमें क्या होगा, तो बहुत ईजी है, आपको मॉलिक्यूलर, मॉलिक्यूल MASS UNIT पता है, हमें किसका चाहिए, मोल का चाहिए, तो लिखो भाई यहाँ पे 28 into one point six seven into minus twenty four, ये हमें पता है। अब हमें पता है एक मोल में, हमें पता है वन मोल में होता है six point zero two two into ten power twenty three, जो तो आपको क्या करना था, इसका इसमें मल्टीप्लाई करना था भाई, तो कर दिया six point zero two two into ten power twenty three, तो ये आपका आ जाएगा 28 ग्राम। और ये किसमें आएगा, ग्राम मॉलिक्यूलर मास, किसमें आएगा भाई, ग्राम मॉलिक्यूल, ठीक है ना, क्योंकि क्या थे आपके मॉलिक्यूल थे, ठीक है। तो इसके बाद अपन लोग इसके कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं जिससे आपको पूरी चीज क्लियर हो जाए। तो आपको ये क्वेश्चंस दिए हुए हैं, तो आप इन्हें प्रैक्टिस करिए। देखिए नाइट्रोजन का है, क्या दिया हुआ है, ATOMIC मास यहाँ दिए हुए हैं, आपको क्या निकालना है, MOLAR MASS निकालना है। हमने आपको MOLAR MASS निकालना बताया है। ये वाले क्वेश्चंस आपको घर पे प्रैक्टिस करने हैं, इसमें जो भी डाउट होगा वो मैं नेक्स्ट क्लास में आपसे डिस्कस करूंगा, जिससे आप इन सारे क्वेश्चन को घर पे एक बार प्रैक्टिस कर लें, उनसे आंसर मैच कर लेगा। आई होप ये वाला वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। Okay, thank you so much watching the video.